नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel PK Sarkari Yojana पर। दोस्तों, आपको बता दें कि आज हम पेंशन से जुड़ी नई जानकारी लेकर आए हैं, जिसमें पेंशन धारकों को मिली है बड़ी खुशखबरी। दोस्तों, चलो जान लेते हैं इस वीडियो में क्या जानकारी मिलने वाली है। दोस्तों, आपको बता दें कि EPS pension update 2023 के बारे में सबसे ज़रूरी जानकारी के अनुसार कर्मचारी भविष्य निधि संगठन यानी ईपीएफओ ने कर्मचारी pension Yojana के तहत उच्च पेंशन के लिए आवेदन प्रक्रिया शुरू कर दी है। इस अपडेट के माध्यम से कर्मचारियों और खाता धारकों को यह बड़ी खुशखबरी मिली है कि अब वे तीन मार्च से पेंशन बढ़ाने के लिए आवेदन कर सकते हैं। इस आवेदन प्रक्रिया के माध्यम से पूर्व सितंबर 2014 से सेवानिवृत्त हुए कर्मचारियों को पेंशन का लाभ मिलेगा। दोस्तों, आपको बता दें कि EPS pension 2023 आवेदन करने की प्रक्रिया। फर्स्ट प्रक्रिया, आवेदन करने के कर्मचारी भविष्य निधि संगठन यानी ईपीएफओ के कार्यालय में जाए और आवेदन पत्र भरे। सेकंड, आवश्यक दस्तावेजों को संकलन करें। आवेदन पत्र के साथ भी सभी आवश्यक दस्तावेजों की प्रतिनिधि संकलन करें। आवेदन पत्र जमा करें। पूरा आवेदन पत्र सही भरे, सही करें और इसे निकटतम ईपीएफओ कार्यालय में जमा करें। संयुक्त आवेदन पत्र के लिए विकल्प चुनें। यदि आप संयुक्त आवेदन पत्र जमा कर रहे हैं तो अस्वीकरण और घोषणा का विकल्प चुनें। कर्मचारी pension Yojana के लिए सहमति पेंशन फंड में समायोजन करने के लिए संयुक्त रूप से कर्मचारी की सम्मति जरूरी है। आवेदन पत्र जमा करने के बाद आवेदन पत्र जमा करने के कुछ समय बाद आपको यूआरएल प्राप्त होगा, जिसके माध्यम से आप प्रगति की जानकारी प्राप्त करेंगे। ईएफओ से मिलेगा लाभ, यानी आपको किस प्रकार इससे लाभ मिल सकता है। पहले से खारिज किए गए आवेदक, जो लोग पहले से ही आवेदन दे चुके हैं उन्हें इस नए अपडेट के तहत आवेदन करने का मौका मिलेगा।
सेवानिवृत्त हुए सितंबर 2014 से पहले जो लोग सेवानिवृत्त हुए और सितंबर 2014 से पहले इस योजना से जुड़े थे, वे भी उच्च पेंशन के लिए आवेदन कर सकते हैं। इस तरह आपको लाभ मिलेगा। EPS pension update के माध्यम से कर्मचारी भविष्य निधि संगठन ने कर्मचारी pension Yojana के तहत सदस्य और नियोक्ताओं को एक और विकल्प प्रदान किया है। अब उन्हें अपनी पेंशन को बढ़ाने के लिए संयुक्त रूप से आवेदन करने का मौका मिलेगा। इस PensionUpdate के तहत सदस्य को अपने नियोक्ता के सहयोग से तीन मार्च से पेंशन बढ़ाने के लिए आवेदन कर सकेंगे। यह अत्यंत नियमित कर्मचारियों को उच्च पेंशन के लिए एक नई सुविधा प्रदान करता है। इसके अलावा इस अपडेट में बताया गया कि पूर्ण पूर्व सितंबर 2014 से पहले सेवानिवृत्त हुए कर्मचारियों को पेंशन का लाभ मिलेगा। यह EPS PensionUpdate उन कर्मचारियों के लिए अच्छी खबर है जो अपने पहले से ही कर्मचारी pension Yojana के सदस्य थे। अब वे इस नए अपडेट के अंतर्गत अपने पेंशन को बढ़ाने के लिए आवेदन कर सकते हैं। इस अपडेट के अंतर्गत कर्मचारियों को संयुक्त आवेदन पत्र जमा करने का विकल्प भी दिया गया है। दोस्तों, आपको हमारी दी गई जानकारी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक ज़रूर करें। धन्यवाद दोस्तों।